ये एक चम्मच अगर आप रोज़ खा लेंगे तो आपका मोटापा तो कम होगा ही, साथ ही बहुत सारी बीमारियों से मिलेगा निजात। तो देखते हैं कि ये है क्या, ये बीज किस चीज़ की हैं। ये हैं अलसी के बीज। अगर इसे आप सुबह शाम रोज़ एक एक चम्मच खा लेंगे तो इससे ना केवल आपका मोटापा दूर होगा, साथ ही डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कम होगा, डायबिटीज़ कंट्रोल होगी, आपके जोड़ों का दर्द, आर्थराइटिस, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ये सारी चीज़ें एक साथ ख़त्म हो जाएंगी। साथ ही ये बीज हैं ना केवल हमारे शरीर को स्वस्थ रखते हैं, साथ ही हमारे स्किन और हमारे बालों के लिए भी बहुत अच्छे हैं। इन्हें हम हल्दी के साथ मिलाकर अगर फेस पे लगाते हैं इसका चूरन तो ये बहुत ही ग्लोइंग स्किन देते हैं। लेकिन हमें इसका यूज़ कैसे करना है, इसको हमने अपने आहार में कैसे लेना है, तो हमें क्या करना है कि ये अलसी के बीज हैं, इन्हें फ्लैक्स सीड्स भी बोलते हैं, ये मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। इन्हें आप किसी भी डिपार्टमेंटल स्टोर से ले सकते हैं। इसका एक चम्मच आप चाहें तो सीधा भी ले सकते हैं, लेकिन इसके ऊपर जो ब्राउन कोटिंग होती है ये थोड़ी डाइजेस्ट होने में मुश्किल होती है इसे, इसलिए इसे हमें पीस कर ही लेना चाहिए। इसमें एक एक दाने में भरपूर मात्रा में protein, omega three fatty acids, fibres, minerals, vitamins, बहुत सी चीज़ें होती हैं। इसलिए इसका एक चम्मच अगर हम सुबह शाम यूज़ करें हम तो ये बहुत सारी बीमारियों से हमें निजात दिला सकता है। तो हमें इसका यूज़ कैसे करना है, हमें इसे रोस्ट नहीं करना है, डायरेक्ट ही हमें इसे लेकर और ग्राइंडर जार में ग्राइंड करना है और इसका पाउडर बनाकर हमें इसे सुबह शाम एक एक चम्मच लेना है। अब हमें लेना कैसे है इसे, तो इसे लेने के लिए हमें इसे सुबह सुबह खाली पेट लेंगे तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। जिन लोगों को कोलेस्ट्रॉल लेवल ज़्यादा रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है, तो उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और ये आपके फ़ैट को भी बहुत जल्दी कट कर देता है और आपको एक स्लिम बॉडी देता है। तो इसको यूज़ करने के लिए तो इसे हमें लेना कैसे है, इसे हमें सुबह सुबह खाली पेट लेना है एक चम्मच और रात को सोने से पहले एक चम्मच लेना है। तो जिन लोगों को कब्ज की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी, क्योंकि इसमें फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, जिससे कि हम अगर खाने से पहले इसे लेते हैं तो एक तो हमें भूख कम लगती है, कैलोरीज हमारे अंदर कम जाती हैं और साथ में ये हमारी बॉडी को स्वस्थ रखता है, हमारी फ़ैट को भी कम करता है। और तो और जिन लोगों को डायरिया की अगर दिक्कत है वो इसे ना लें, क्योंकि इससे डायरिया की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन इसे लिमिटेड क्वांटिटी में ही आपने लेना है। और साथ में ये कैंसर को भी, ब्रेस्ट कैंसर जैसे कोलन कैंसर है उसको भी बिल्कुल जड़ से खात्मा कर देता है। तो ये एक चीज़ हमें अपनी भोजन में रोज़ शामिल करनी है। सर्दी में हम इसे तीन से चार चम्मच ले सकते हैं पूरे दिन में, लेकिन गर्मी में अगर आप लेना चाहते हैं तो आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच ही रात को लें, इससे ज़्यादा ना लें। इससे अलावा इसके अलावा प्रेग्नेंट लेडीज़ इसे बिल्कुल यूज़ ना करें, क्योंकि ये तासीर में बहुत गर्म होता है। तो अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें।
साथ ही जिनको इरेगुलर पीरियड्स रहते हैं, उस प्रॉब्लम को भी ये बिल्कुल ठीक कर देता है और इसमें आयरन भी भरपूर मात्रा में होता है। इसके साथ ही ये बालों के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर हम इसे बालों पे अप्लाई करना है तो कैसे करना है? दो चम्मच हमें ये अलसी का बीज है, ये एक गिलास पानी में इसको उबालना है और थोड़ी देर के लिए ढककर रख देना है तो ये जेल लाइक कंसिस्टेंसी इसकी बन जाएगी और इसे हमें अपने बालों पर डायरेक्ट अप्लाई करना है और इसके बाद शैम्पू कर लेना है। आप देखेंगे कि आपके बाल बहुत सुंदर हो जाएँगे इससे। इसे आप किसी भी तरह से यूज़ कर सकते हैं, इसे रोस्ट करके यूज़ कर सकते हैं। अगर हमें ब्रेकफास्ट में ये खाना है, चाय के साथ इसे रोस्ट करके हम रख सकते हैं और एक चम्मच उसके साथ भी ले सकते हैं। इसे हम सुबह सुबह खाली पेट भी ले सकते हैं। बेहतर है कि हम खाली पेट लें तो ये ज़्यादा फ़ायदेमंद है। रात को सोने से पहले इसे ले सकते हैं। साथ ही हम इसके सर्दियों में लड्डू बनाकर भी खा सकते हैं, जो बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। आप जैसे चाहे इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हमारे कमेंट सेक्शन में बताएँ कि आपके यहाँ अलसी को किस किस नाम से पुकारते हैं और आपको हमारी वीडियो कैसी लगी।